हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सांभर की recipe. बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी बनाएँगे। बनाना इसको बहुत आसान रहेगा, कुछ अलग तरह का है दोस्तों। और चलिए इसको बनाते हैं।
तो दोस्तों आज बनाएँगे हम बहुत ही हेल्दी तरीके से बहुत ही टेस्टी सा सांभर। और आप इसमें सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको जो सब्जी ऐड करना है। मेरे पास आज सिर्फ लौकी और आलू टमाटर था, तो मैंने यहाँ पर देखिए ली हुई है दोस्तों ये मिक्स दाल जो मैं डी मार्ट से लेकर आई थी। मिक्स दाल है, इसमें चार पांच तरह की दाल हैं जो मिक्स है। अगर आप चाहते हो तो इसको सिर्फ तुअर दाल से बना सकते हैं। और ये मैंने मिक्स दाल ले ली है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त बना था ये टेस्टी सा सांभर। और इसमें डालेंगे हम मूंगफली के दाने, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा दोस्तों। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बना था हमारा ये सांभर। ये देखिए दाल कितनी अच्छी है। तो दालों को मैंने यहाँ पर अच्छे से वॉश कर लिया है। और सबसे अच्छी बात है दोस्तों, इसमें जो दालें हैं ना बिल्कुल एक जैसी है। अगर अदरवाइज़ हम जब घर में लेते हैं ना दाल, तो कभी ऐसा होता है कि चना दाल थोड़ी बड़ी हो जाती है, मूंग की दाल छोटी हो जाती है। तो इसमें जो चीज़ें ना बिल्कुल एक जैसी पक जाएगी। और मैंने इसमें दाल डाल दी है, आलू डाल दिए हैं और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लौकी। और मैंने यहाँ पर ली हुई है एक मीडियम साइज़ की लौकी, वो भी इसमें डाल रही हूँ मैं। और दो मैंने यहाँ पर लिए लाल टमाटर, इसको मैंने कट कर लिया, ये भी मैं डाल दूँगी इसी में। तो सारी चीज़ें एक साथ जब कुक होगी ना और टेस्ट इतना अच्छा आएगा, और कम समय में कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी सा सांभर बनकर तैयार होगा। और मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो चम्मच के करीब मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है दोस्तों। जब ये आते हैं ना मुंह में तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर से एक बार डाल के देखिएगा। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पानी, तो पानी अच्छे से डालिएगा, थोड़ा डाला मैंने पानी। और अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक, और इसको हम मिला लेंगे अच्छे तरीके से। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों, कितना सुंदर लग रहा है। बहुत ही कम समय में बहुत ही आसान तरीके से बनेगा सांभर। बच्चे भी इसको चाट चाट कर खाएंगे दोस्तों, इतनी टेस्टी बनी थी हमारी ये वाली सांभर। और ढक्कन लगा दिया कुकर का मैंने यहाँ पर दो विसिल हाई पर, उसके बाद इसके पाँच से छः मिनट तक इसको मैंने लो फ्लेम पे अच्छे से पकाया। और ये देखिए दोस्तों कितनी मस्त जो है दाल बढ़िया सी बन गई है, सारी चीज़ें कुक हो गई है और कुछ खड़ी खड़ी भी है, वो अच्छी लग रही है दोस्तों। और आपके घर में छोटे बच्चे हैं उसको भी आप ऐसा मैश करके खिलाइएगा। और डाला मैंने कढ़ाई में ऑयल, हींग डालेंगे, राई जीरा और डाला दाना, और राई जीरा के बाद में डाला इसमें मेथी दाना ज़रूर डालिएगा। और डाला मैंने यहाँ पर दो कड़ी पत्ता, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और मैंने यहाँ पर डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट, ये घर का है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और दो सूखी लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं इसमें। दोस्तों इतना टेस्टी बनेगा ना ये सांभर कि बहुत ही लाजवाब बनेगा। और अच्छे से इसको पका लिया मैंने यहाँ पर। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो छोटे साइज़ के डाल दिए इसमें मैंने प्याज, इससे भी हम अच्छे से भून लेंगे। और देखिए दोस्तों यहाँ पर मेरा सुबह सुबह ना दूध बॉईल किया था तो दूध थोड़ा फैल गया है, don't mind please, mind मत करिएगा। और साथ में मेरे यहाँ पर बन रहा है इडली और आज मैंने बनाई है सूजी की इडली और बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों कभी वो लंच में ये सब खाना। तो यहाँ पर मेरी इडली बन रही है और साइड में यहाँ पर मैं बना रही हूँ ये सांभर। तो मैंने यहाँ पर डाला है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर डाला है और इसको मिला लेंगे। आपको अभी मसाला कम लग रहा होगा दोस्तों, पर डोंट वरी, हम इसमें बाद में एक और तड़का लगाएंगे जो बहुत ही अच्छा होगा। तो अब मैंने जो दाल थी वो इसमें डाल दी इसके अंदर और थोड़ा सा पानी भी डाल दिया क्योंकि सांभर जो है थोड़ा सा पतला अच्छा लगता है। और ये देखिए दोस्तों, अच्छे से मैंने इसको मिला लिया है और ये देखिए कितना टेस्टी सा सांभर बनकर तैयार हो गया है। कोई मेहनत नहीं की है मैंने और टेस्ट में इतना ज़बरदस्त है ना कि बच्चों ने भी इसको इतना अच्छे से खाया था ना कि मैं बहुत ही अच्छा था। इसको मैंने बॉईल कर लिया और देखिए बच्चों के लिए मैंने यहाँ पर निकाल लिया अलग बाउल में, क्योंकि बच्चे भी थोड़े छोटे हैं मेरे, तो वो इतना तीखा और चटपटा नहीं खा सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है पेन, इसमें मैंने तो इसमें डाला दो बड़े चम्मच ऑयल और ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं डाल रही हूँ सांभर मसाला आधा चम्मच भरकर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे यहाँ पर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला मैंने और आधा चम्मच मैंने और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे क्या है सांभर का कलर बहुत अच्छा आएगा, तो मैंने ये डाला। और डालेंगे यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर कर डाला मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। देखिए अच्छे से गर्म भी हो गया है, मसाले भी भुन गए इसी में ऑयल में। और अब इसके ऊपर से मैंने यहाँ पर डाल दिया तड़का, ताकि बच्चे भी इंजॉय करें और बड़े भी इसको एंजॉय करें इस टेस्टी से सांभर को। और इसको मिक्स कर लिया मैंने। और ये देखिए दोस्तों, लुक वाइज और टेस्ट वाइज इसका तोड़ नहीं है दोस्तों, इतना ज़बरदस्त सांभर बनकर तैयार हुआ था। तो चलिए husband का टिफ़िन पैक कर लेते हैं। और आपको दोस्तों tiffionrecipe अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक शेयर, और यदि आप देख रहे हैं मेरा वीडियो फेसबुक पे से तो प्लीज़ फॉलो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर रख दिया है सांभर और ये देखिए कितनी अच्छे से लग रहा है, बहुत ही टेस्टी सांभर था। साथ में मैं, मैंने बनाई थी यहाँ पर सूजी की इडली, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो मैंने यहाँ पर इसको रख दिया, बाकी की इसको मैं कट करके रख रही थी और बहुत ही क्विक सा बन के तैयार हो गया था दोस्तों लंच पैक। तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो मैं यहाँ पर अच्छे से इडली रख दी क्योंकि आज मैंने रोटी नहीं बनाई थी, सांभर ही बनाया था। और साथ में रख दी मैंने यहाँ पर एक मिठाई, घर की मिठाई ये भी। तो प्लीज़ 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 दोस्तों फॉलो ज़रूर कीजिएगा और lunchbox आपको अच्छे लग रहे हो तो एक लाइक कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye. देखने के लिए दिल से धन्यवाद, थैंक यू।